जिन स्टार किड्स का करियर बनाने के लिए Karan Johar ने खून पसीना एक कर दिया, दुनिया भर से दुश्मनी मोल ले ली, आज उन्हीं स्टार किड्स ने Karan Johar को उल्टा कर लात मार दी है। टाइगर श्रॉफ ने Karan Johar से उनकी फिल्म में काम करने के लिए 30 करोड़ रुपए मांगे। ये सुनकर Karan Johar के तो होश उड़ गए। Karan Johar की टीम ने टाइगर को मनाने की कोशिश की, लेकिन टाइगर ने उनकी एक बात नहीं सुनी और नतीजा अब फिल्म बंद होने की कगार पर पहुंच चुकी है। और ऐसा तब हो रहा है जब इस फिल्म का टीजर भी लॉन्च किया जा चुका है। पिछले दिनों धर्मा प्रोडक्शन की फिल्म स्क्रू ढीला का एक टीजर रिलीज किया गया था। इस टीजर में टाइगर श्रॉफ को एक्शन अवतार में दिखाया गया था। इस टीजर के साथ ही फिल्म का अनाउंसमेंट भी किया गया था। हालांकि लोगों को यह टीजर बिल्कुल पसंद नहीं आया, लेकिन फिर भी Karan Johar ने इसे बनाने का फैसला कर लिया। Bollywood हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक स्टूडेंट ऑफ the year 2 के बाद Karan Johar टाइगर के साथ एक फुल एक्शन फिल्म बनाना चाहते थे और इसलिए उन्होंने स्क्रू ढीला अनाउंस कर दी। टाइगर भी इस फिल्म के लिए बहुत एक्साइटेड थे, इसीलिए उन्होंने करण के साथ अपनी फीस को लेकर बात करने से इनकार कर दिया। कुछ दिनों बाद करण को तब शौक लगा जब टाइगर की टीम ने उन्हें बताया कि टाइगर स्क्रू ढीला के लिए अपनी फीस के रूप में 30 करोड़ रुपए की डिमांड कर रहे हैं। सूत्र ने आगे बताया कि करण ने टाइगर की टीम को समझाने की कोशिश की कि महामारी और मंदी के बाद कोई भी प्रोड्यूसर इतनी फीस अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन टाइगर नहीं माने। तमाम कोशिशों के बाद जब टाइगर नहीं माने तब Karan Johar को डील कैंसिल करनी पड़ गई। अब ये फिल्म बंद होती नजर आ रही है। Karan Johar हमेशा से स्टार किड्स के फेवर में रहे हैं। ट्रोल होने के बाद Karan Johar ने बयान दिया कि ये उनका पैसा और उनकी मर्जी है कि वो किसी को लॉन्च करें, फिर वो उनकी बुआ या मौसी का बेटा ही क्यों ना हो। स्टार के घर में बच्चा पैदा होते ही कहा जाने लगता है कि इसे तो Karan Johar ही लॉन्च करेंगे, लेकिन अब लगता है कि Karan Johar पर उनका यही रवैया उल्टा पड़ने लगा है। फ्लॉप होने के बाद भी स्टार किड्स इतनी बड़ी फीस मुंह फाड़ कर मांग रहे हैं और टाइगर तो ऐसा तब कर रहे हैं जब इसी साल उनकी फिल्म हीरोपंती 2 बुरी तरह से फ्लॉप हुई है। अगर कोई बाहर से आया एक्टर ऐसी हरकत कर देता तो पूरी फिल्म इंडस्ट्री उसे बायकॉट कर देती। वेल, अब Karan Johar के लिए उन्हीं के स्टार किड मुसीबत बनने लगे हैं। देखते हैं कि करण टाइगर को मना भी पाते हैं या फिर नहीं। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।